हेलो बच्चों, गुड इवनिंग। आज हम Kinematics पूरा यूनिट एक साथ ही बात करने वाला हूँ, नीट का यूनिट टू। हम रिवीजन जो आपको चैप्टर वाइज नहीं करवा रहे, यूनिट वाइज करवा रहे हैं, क्योंकि यूनिट वाइज आप लास्ट ट्वेंटी डेज में सिस्टमेटिक तरीके से रिवाइज कर सकते हैं। अगर वो रिवीजन आपका अगर हो जाता है लास्ट ट्वेंटी डेज में तो फिर भी आपको टाइम बचेगा, क्योंकि हमारा जो रिवीजन का प्लान है वो ट्वेंटी सेवन को फिनिश हो जाएगा, अगर एक लेक्चर डेली होता है तो भी। हाँ, लेक्चर थोड़ा लेंदी होगा, वो बात अलग है। है देखिए, सबसे पहले हम लोग इस तरीके का आप देखेंगे, मैं सब जगह बना रखा हूं, सारे चैप्टर का इस तरीके का प्लान है। इसमें सबसे पहले हम लोग क्या बात करने वाले हैं, इसमें हम लोग ये बात करने वाले हैं कि ये जो हमारा है, कितने क्वेश्चन कैसे topic पे आ रहे हैं। वैसे तैयारी करते समय सोचता है बच्चा बहुत कुछ पढ़ लें तभी सिलेक्शन होगा, लेकिन एक बार एनालिसिस भी देखिए। अभी जब पेपर देने जा रहे हैं, सारे लेक्चर सेव हो रहे हैं, पेपर के बाद तुरंत मैं ये पब्लिश करने वाला हूं कि मैं जितने ट्वेंटी डेज में कराया हूं, मैक्सिमम क्वेश्चन उसी में से आएंगे। इसमें ध्यान से देखिएगा क्या कह रहे हैं ये, अ, दो हज़ार तेईस में देखो, इस यूनिट से, यूनिट टू से Kinematics जो डिस्कस करने वाले हैं, इससे चार क्वेश्चन आया। अच्छा, वो चारों क्वेश्चन कैसे थे? एक तो प्रोजेक्टाइल का क्वेश्चन था, एक एवरेज स्पीड का था, एक इक्वेशन ऑफ मोशन का था, एक मोशन अंडर द ग्रेविटी का था। मतलब आप जो बेसिक कॉन्सेप्ट जनरली आप पढ़ते हैं उसी पे था। चलिए ठीक है भाई, दो हज़ार तेईस का हो गया। अच्छा, दो हज़ार तेईस में मणिपुर में देखेंगे तो इसमें भी हमारे चार क्वेश्चन आया है, ठीक है। यानी यहां से कितने हैं, टू डायमेंशन का क्वेश्चन आया था, एक प्रोजेक्टाइल का आया था, एक वेक्टर का आया था, एक यूसीएम का आया था। यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन को भी मैं इसी में कंसीडर किया हूं, ये चीज ध्यान रखे रहना, ठीक है। अब देखिए, अच्छा इसमें भी चार क्वेश्चन आया, इसमें भी चार क्वेश्चन आया, तो मैं एक डन बता दूं, Kinematics से मतलब यूनिट टू से चार क्वेश्चन की आने की हंड्रेड परसेंट संभावना है, और भी बेसिक फंडामेंटल के रहेंगे क्वेश्चन, बिल्कुल इजी रहेगा अगर आप जितनी रिवीजन मैं करवाऊंगा उसे सिस्टमेटिक अगर रिवीजन करते हैं तो, ठीक है। इसमें ध्यान से देखिएगा। अब बाईस में अगर आएंगे आप तो बाईस में चार क्वेश्चन है। अच्छा, ये एस एन का आप फॉर्मूला पढ़े होंगे, आगे अभी मैं डिस्कस करूंगा। मैं फिलहाल मैं ये कीवर्ड लिखा हूं आपको समझाने के लिए, देखिए आ क्या रहा है। एस एन का आप फॉर्मूला पढ़े होंगे, u plus A by two bracket में टू एन माइनस वन। अभी मैं लिखा लिखवाया भी हूं आगे चल के, और उसमें क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे आपके साथ, है ना। नेक्स्ट पॉइंट, एक क्वेश्चन आया था यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन पे, एक एक्सटी ग्राफ पे क्वेश्चन आया था, फिर एक प्रोजेक्टाइल मोशन पे। अच्छा, एक चीज देख रहे होगे, प्रोजेक्टाइल मोशन से तो एक क्वेश्चन डन है उसके बेसिक फॉर्मूले पे, बहुत ज्यादा टफ नहीं है, ठीक है। अब देखिए इसमें भी चार क्वेश्चन है, इसमें दो हज़ार इक्कीस में हमारे कितने आए, तीन क्वेश्चन। एक तो हमारा एसएन पे है, एक प्रोजेक्टाइल पे है हमारा, और एक जो अच्छा क्वेश्चन था ये uniform circular motion plus projectile.
दोनों को कंबाइंड करके एक बहुत प्यारा सा क्वेश्चन बनाया था, मैक्सिमम बच्चे उसे गलत कर दिए होंगे। तो ये चीज समझना है कीवर्ड को, ज्यादा जल्दीबाजी नहीं करना है। 2020 में आएँगे तो ये देखेंगे कि इसमें एक ही क्वेश्चन आया है मोशन अंडर द ग्रेविटी का। अच्छा, 19 में आएँगे तो इसमें फिर चार क्वेश्चन आया है, ठीक है। तो इसमें क्या है, दो, ये हमारा चार क्वेश्चन आया, किसका किसका आया है, रिवर बोट प्रॉब्लम का। ऊपर कहीं रिवर बोट प्रॉब्लम का क्वेश्चन नहीं आया है। तो आप छह पेपर अगर आप सॉल्व करेंगे ना पेपर वाइज भी सिक्स पेपर, तो उसे एनालिसिस लग जाएगा कि हाँ इतने गैप में आने की संभावना है। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो एक इक्वेशन ऑफ मोशन पे आया था, फिर एक यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन पे, एक वेक्टर फोर्स पे। अच्छा, ये वाला हमें क्वेश्चन जो है लॉ ऑफ मोशन में रखना चाहिए था, अब इसमें पेस्ट हो गया है क्योंकि वेक्टर मैं इसी में पढ़ाऊँगा तो इसलिए डिस्कस कर दूँगा, लेकिन हमें इस क्वेश्चन को जो है लॉ ऑफ मोशन में ले लेना चाहिए था, लेकिन कोई बात नहीं, यहीं पे हम समझा देंगे, ठीक है। तो अगर मैं इसको उसमें ले भी जाता हूं लॉ ऑफ मोशन में तो फिर भी इसमें तीन क्वेश्चन है। तो इस चैप्टर की अगर हम लोग प्रोबेबिलिटी की बात करेंगे तो चार क्वेश्चन की प्रोबेबिलिटी है, ये हंड्रेड परसेंट डन है। अच्छा, कैसे topic पे आएँगे, जो बेसिक फॉर्मूला आप क्लास इलेवेंथ में पढ़ते हैं सिर्फ उतने पे आएगा। क्या बहुत एडिशनल क्वेश्चन लगाने की जरूरत है? बिल्कुल नहीं। सिर्फ ये सारे topic को कवर करके जाते हैं, इस पे बेस्ड ऑन क्वेश्चन करके जाते हैं। तो इस यूनिट से सोलह नंबर आपका डन है। बहुत ज्यादा एडिशनल या बहुत टफ क्वेश्चन या आप नहीं लगा पा रहे हैं, फिर भी नीट लेवल के इस topic के सारे क्वेश्चन करते हैं तो यहाँ से आपके सोलह नंबर फिक्स है। अगर बाई चांस एक दो क्वेश्चन आपका गलत हो जाता है तो अगला चैप्टर में ऐसी गलती नहीं करिएगा, उसमें कम से कम सही हो। लेकिन कोशिश करिए जितना मैं बता रहा हूं उतना पूरा करके जाइए। हो सकता है पेपर में कुछ क्वेश्चन आपको आ ही ना रहा हो, जो आ रहा है उसे हंड्रेड परसेंट सही करने का प्रयास करिए, ठीक है। मेरी बात समझ रहे हो? तो ये चीजें आपको समझ गया गया। मैंने इस ना हम डिस्कशन इसलिए कर रहे हैं ना कि आपको एनालिसिस करना बहुत जरूरी है। लास्ट टाइम बहुत सारे दिमाग में चलता है कि मैं तैयारी किया हूं, कैसा नहीं किया हूं, क्या होने वाला, क्या, बहुत सारी बातें चलती है। लेकिन सिर्फ एक बात को ध्यान रखे रहिएगा, ये हमेशा इसकी एनालिसिस जरूर कर लीजिए तो आपको विश्वास हो जाएगा कि जो आप पेपर देने जाने वाले हो ऐसा ही क्वेश्चन आने वाला है, तो रिवीजन मस्ट है, वो भी स्ट्रॉन्ग रिवीजन। पता चले कि आप यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में मैं टाइम पीरियड का फॉर्मूला पूछ रहा हूं, नहीं बता रहे हो, सेंट्रीपिटल फोर्स का फॉर्मूला पूछ रहा नहीं बता रहे, प्रोजेक्टाइल में मैं हाइट का फॉर्मूला पूछ रहे हैं, नहीं बता पा रहे हो। ये सारी चीजें कीवर्ड नोट करना है और इसको हम रिवीजन करवाएँगे, लगभग बीस, पंद्रह से बीस मिनट लेंगे, ज्यादा नहीं। मैं सबका डिवाइड किया हूं आपको कैसे लेक्चर लेने वाले हैं, ठीक है। अब आगे हम लोग बात करते हैं। अच्छा, मैं सिलेबस भी पेस्ट किया हूं, लेकिन सबसे पहले मैं ऐसे बता रहा हूं इसमें topic पढ़ना क्या क्या है। अगर Kinematics में जाओगे तो वन डायमेंशन मोशन में क्या पढ़ना है, पहली बात तो इक्वेशन पढ़ना है, इक्वेशन मैं आगे लिखा हूं।
उस इक्वेशन में motion under motion under the gravity वाली इक्वेशन लिखना है, जिसमें जी यूज़ करना है। उसके बाद ग्राफ में आपको X T V T A T graph पढ़ना है और इसी में आप एवरेज वेलोसिटी और एवरेज एक्सेलरेशन भी आपको पढ़ना है। उसके बाद आप relative velocity one dimension motion का भी पढ़ना है। बस इतने कीवर्ड इसमें पढ़ना। टू डायमेंशन में आएँगे तो वेक्टर इसी का पार्ट है हमारा। मेरी बात समझ रहे हो? वेक्टर जो है इसी का पार्ट है। तो वेक्टर कवर हो गया हमारा। वेक्टर में रिजोल्यूशन अगर आप दिखाएँ, अभी हम आगे डिस्कस करेंगे 2D और 3D रिजोल्यूशन इसमें से एंगल पूछ सकता है हमारा, डायरेक्शंस पूछ सकता है। तो ये वेक्टर में दो चीज़ें पढ़ेंगे, उसके मैग्नीट्यूड और बाकी चीज़ें डॉट हम आगे सिखाने वाले हैं। नेक्स्ट यूसीएम में अगर आप देखेंगे तो पहले इसमें 2D में देखिए प्रोजेक्टाइल मोशन आ जाएगा। अच्छा टू डायमेंशन में रिलेटिव वेलोसिटी सिलेबस में लिखा है तो बहुत सारे बच्चे प्रॉब्लम में होंगे क्या सर रिवर बोट प्रॉब्लम आएगा कि नहीं आएगा। अगर रिलेटिव वेलोसिटी लिखा है तो रिलेटिव वेलोसिटी वन डायमेंशन का भी होगा, रिलेटिव वेलोसिटी टू डायमेंशन का भी होगा। तो रिवर बोट प्रॉब्लम जो है रिलेटिव वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट है टू डायमेंशन मोशन के लिए, बेसिक, जल्दीबाजी नहीं करना है। यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में आपको सेंट्रीपिटल फोर एक्सेलरेशन आपको पता होना चाहिए, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होता है। ये होता है M V square by R, ये होता है आर ओमेगा स्क्वायर, ये होता है वी स्क्वायर बाई आर भी लिख सकते हैं, सिंपल सी बात। इतने के कीवर्ड आपको नोट करना है, मैं आगे आपको समझाते हैं कैसे नोट करना है, ध्यान से समझिए। देखिए यहाँ पे सिलेबस मेंशन है, मैं रिलेटिव वेलोसिटी को आपको दिखा देता हूं कहां पे लिखा है, ठीक है। यहाँ पर रिलेटिव वेलोसिटी बहुत सारे बच्चे ढूंढ रहे हैं कि सर मुझे रिवर बोट प्रॉब्लम जो है ना सिलेबस में कहीं प्रिंटेड दिख नहीं रहा, तो क्या मैं छोड़ दूं? मैं ऐसा गलती आपको करनी नहीं दूंगा। रिलेटिव वेलोसिटी लिखा है यानी वो one dimension two dimension included है।